हेलो फ्रेंड्स, welcome back. मैं आपका दोस्त असीम शुक्ला आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम डिस्कशन करेंगे उपनिषद का एक ज्ञान है जो हमें बताता है हमारे शरीर के बारे में। हमारे पांच शरीरों के बारे में उपनिषद में लिखा हुआ है, लेकिन आमूमन तौर पे हमें सिर्फ अपना ये फिज़िकल बॉडी ही पता है। इसको हम लोग ग्रॉस बॉडी भी कहते हैं। ये फिज़िकल बॉडी जिसको हम देख सकते हैं, जिसको हम फील कर सकते हैं, जिनको हम अपनी पांच सेंसेस से इसको फील कर सकते हैं, वो ये फिज़िकल बॉडी है जिसको हम ग्रॉस बॉडी कहते हैं। और यही एक पहला शरीर है जिसे उपनिषद अन्नमय कोश कहता है। ये अन्नमय कोश इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि इसका जो, इसकी वृद्धि, इसका पोषण, इसका जो सोर्स है वो फूड है, अन्न है। जो भी हम अन्न खाते हैं उससे ही हमारा ये शरीर पुष्ट होता है और ये शरीर हमारा विकसित होता है। जब हम छोटे थे, जब हम पैदा हुए थे तो हमारा शरीर बहुत छोटा था, लेकिन धीरे-धीरे हमने अन्न का सेवन किया और जिस तरीके का भी हमने अन्न का सेवन किया उसके द्वारा हमारा शरीर धीरे-धीरे विकसित हुआ और आज हम जैसे भी हैं वो उस अन्न के वजह से ही हैं। ये अन्नमय कोश बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये हमारी फिजिकल बॉडी है और इस फिजिकल बॉडी की हम दिन भर देखभाल करते रहते हैं। मैं ये आप अभी जो उपनिषद के द्वारा जो बताया गया ज्ञान है वो पांच शरीरों का ज्ञान है। उसमें से पहला शरीर मैंने आपको बताया ये फिजिकल बॉडी, ये ग्रॉस बॉडी है। इससे ही लगा हुआ एक जो है वो प्राणमय कोश है और उस प्राणमय कोश से एक थर्ड बॉडी लगी हुई है जिसको मनोमय कोश कहते हैं। उसके साथ एक और बॉडी है जिसको हम विज्ञानमय कोश कहते हैं और सबसे बाहर का जो कोश है उसको हम आनंदमय कोश कहते हैं। दोस्तों, मैं आपके लिए एक चित्र लाया हूँ, एक प्लेकार्ड लाया हूँ जिससे आप इसको बेहतर तरीके से समझ सकेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये एक प्लेकार्ड है। इसमें जो सबसे अंदर की जो चित्र है उसको हम फिजिकल बॉडी या स्थूल शरीर कहते हैं। इससे लगा हुआ एक और शरीर है, आप देख रहे होंगे ब्लू रंग का है, इसके बाहर का है, इससे जस्ट लगा हुआ बाहर की तरफ वो प्राणमय कोश है और उससे आगे जो है वो मनोमय कोश है और डार्क ब्लू की लाइन जो है वो विज्ञानमय कोश है और सबसे बाहर की तरफ जो पर्पल रंग की लाइन है वो आनंदमय कोश है। तो इस तरीके के ये कोश होते हैं। ये हमारे पांच कोश हैं जो हमारे उपनिषद की फिलॉसफी में बताए गए हैं। लेकिन हम लोग सिर्फ फिजिकल बॉडी के बारे में जानते हैं, हम लोग का ज्ञान सिर्फ जो है वो इस ग्रॉस बॉडी की तरफ, इस अन्नमय कोश की तरफ ही ज़्यादा है। थोड़ा बहुत हम प्राणमय कोश के भी बारे में जानते हैं क्योंकि हम प्राणों के बारे में कुछ जानते हैं। ये कहा जाता है कि जब तक प्राण शरीर में बह रहे हैं तब तक ही व्यक्ति जिंदा है, और जब प्राण शरीर से बाहर चले जाते हैं तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो ये दूसरा जो शरीर है उसको प्राणमय कोश करते कहते हैं, और इसका मेन सोर्स जो है वो एनर्जी जो है वो प्राण एनर्जी है, जिसको लाइफ फोर्स एनर्जी कहते हैं। ये लाइफ फोर्स एनर्जी हमारे पूरे ग्रॉस शरीर को, पूरे फिजिकल बॉडी में चारों तरफ फैली हुई है। हर एक जगह पे ये प्राणमय, ये लाइफ फोर्स एनर्जी बहती है। इसलिए जो हमारा दूसरा शरीर है, जो इस फिजिकल शरीर से लगा हुआ है, जिसको हम प्राणमय कोश कहते हैं, वो इस पूरे स्थूल बॉडी पे, ये पूरी फिजिकल बॉडी के एक एक जगह, एक एक सेल पे ये लाइफ फोर्स एनर्जी पहुंचाता है। अब ये लाइफ फोर्स एनर्जी क्या होती है? ये लाइफ फोर्स एनर्जी वो एनर्जी है जिससे कोई भी अंग आपका जो है वो मूव कर सकता है, मूवमेंट आ सकती है। आप कहीं पे भी जो मूव कर रहे हैं वो लाइफ फोर्स एनर्जी के द्वारा ही कर रहे हैं। सिर को घुमा रहे हैं तो लाइफ फोर्स एनर्जी ही है। शरीर में किसी भी अंग में, जहाँ पे भी आपके जो भी अंग आपका काम कर रहा है वहाँ पे लाइफ फोर्स एनर्जी ही है। दोस्तों, जब किसी भी अंग में ये लाइफ फोर्स एनर्जी की कमी हो जाती है या किसी भी ब्लॉकेज के कारण उस अंग में या उस बॉडी पार्ट पे ये प्राण ऊर्जा, ये लाइफ फोर्स एनर्जी नहीं पहुंचती, तो वो अंग, वो part of the body paralyse हो जाता है। इसलिए ये दूसरा शरीर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो हमारा प्राणमय कोश है और ये जो मैं फिजिकल जो बॉडी है ये आपस में जुड़ी हुई हैं, और ये प्राणमय कोश जो है उसमें बहत्तर लाख नाड़ियाँ होती हैं, 72 लाख नाड़ीज होती हैं, जो पूरे बॉडी में, जो हमारे फिजिकल बॉडी में एक एक जगह पर जो है ये एनर्जी, लाइफ फोर्स एनर्जी को पहुंचाती हैं, जिसके कारण हम, हम रोज़मर्रा का डेली वर्क रूटीन कर पाते हैं। दोस्तों, अब तीसरी बॉडी है जो इस फिजिकल बॉडी के आगे, जो अन्नमय कोश है, इसके आगे एक प्राणमय कोश है, और तीसरी बॉडी इसके ऊपर है जो उससे भी ज़्यादा पावरफुल है, उसको मनोमय कोश कहते हैं। ये मनोमय कोश वो है जहाँ पे हमारा मन काम करता है। मन मतलब जहाँ पे हमारे विचार, हमारे थॉट्स रहते हैं, जहाँ हमारी फीलिंग्स रहती हैं। ये जो मन है हमारा, ये दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। एक को कॉन्शियस माइंड कहते हैं और एक को सबकॉन्शियस माइंड कहते हैं। हिंदी में इसको एक चेतन मन कहा जाता है और दूसरा जो सबकॉन्शियस है उसे अवचेतन मन कहा जाता है।
दोस्तों, जो हमारा कॉन्शियस माइंड है, जिससे हम वो भी दो पार्ट में डिवाइड होता है। ये कॉन्शियस माइंड वो होता है जिससे हम देख पाते हैं, जिससे हम चीज़ें समझ पाते हैं, जो हमारी कॉन्शियसनेस को बताता है। जैसे जो भी प्रेजेंट में घटना चल रही है, जो उसके बारे में हम सोच पाते हैं, उसको देख पाते हैं, वो सारा कॉन्शियस माइंड के द्वारा होता है। तो ये कॉन्शियस माइंड भी हमारा दो तरीके का होता है, दो पार्ट में होता है। उसमें एक को हम लॉजिकल माइंड कहते हैं, दूसरे को हम क्रिएटिव माइंड कहते हैं। लॉजिक लॉजिकल माइंड ये डिसाइड करता है, ये जो हम डिसाइड करते हैं लॉजिकली नहीं, ये जो जो घटना हुई है ठीक है, ये जो घटना है वो ठीक नहीं है, वो हम अपने लॉजिकल माइंड से उसको डिसाइड करते हैं। और एक होता है क्रिएटिव माइंड, जिससे हम जीवन में कुछ भी क्रिएटिविटी उत्पन्न करते हैं। जैसे आप कुछ लिखना चाहते हैं या आप कुछ गाना चाहते हैं या आपके और भी कुछ क्रिएटिविटी आप अपने जीवन में करना चाहते हैं, वो आपके क्रिएटिव माइंड के द्वारा होती है। तो आपका जो कॉन्शियस माइंड है, जो आपका चेतन मन है, वो दो पार्ट का डिवाइड होता है। एक लॉजिकल माइंड होता है और एक क्रिएटिव माइंड होता है। दोस्तों, ये जो आपका कॉन्शियस माइंड है, ये पूरी माइंड पावर का टेन टेन परसेंट होता है। इसके अलावा 90 परसेंट जो एरिया है वो सब सबकॉन्शियस माइंड का है, जिसे अवचेतन मन कहते हैं। दोस्तों, ये जो हमारा तीसरा शरीर है, जो मनोमय कोश है, यहाँ पे ये मन की, मन का साम्राज्य है। ये मन के द्वारा ही आपकी प्राण ऊर्जा को नियंत्रित करता है और उसके द्वारा ही ये प्राण ऊर्जा ही आपके इस फिजिकल शरीर को गवर्न करती है, उसको ये संचालित करती है। अब मनोमय कोश से ही लगा हुआ एक चौथा शरीर है, जिसको हम विज्ञानमय कोश कहते हैं। ये विज्ञानमय कोश बहुत पावरफुल कोश होता है। इसमें हर तरह की नॉलेज है आपके पास। आपको जो भी जो भी नॉलेज इस संसार में उपलब्ध है, वो सारी की सारी ये इस ज्ञानमय कोश में स्टोर्ड है। जो हमारे देश के साधु संत जो है, वो ध्यान में, मेडिटेशन में जाके इस चौथे शरीर में एंटर करते थे, प्रवेश करते थे और फिर उस पर्टिकुलर ज्ञान को वो ले लेते थे। लेकिन अभी हम उस ज्ञानमय कोश का जो है उपयोग सिर्फ अपनी चेतना के स्तर पे कर सकते हैं। अपनी कॉन्शियसनेस का जो भी स्तर है इस समय हमारा, उसके अकॉर्डिंग ही हम अपने चौथे शरीर, जो कि पावरफुल, बहुत पावरफुल शरीर है, जिसको हम कहते हैं विज्ञानमय कोश, उसको एक्सेस कर पाते हैं। और उतना ही ज्ञान हम अपनी फिजिकल बॉडी में ग्रहण कर पाते हैं जितना ही हम, जितना हमारी कॉन्शियसनेस का लेवल होता है। दोस्तों, सबसे बाहर और सबसे इंपॉर्टेंट हमारा पांचवा शरीर होता है, जिसको हम जो है आनंदमय कोश कहते हैं। ये आनंदमय कोश हिंदी में ब्लिसफुल शीत कहा जाता है। ब्लिसफुल जहां आप आनंदमय ही हैं, चारों तरफ खुशी खुशी आनंद ही है। इसीलिए दोस्तों, हमारा जो प्राइमरी, जो हमारा प्राइमरी स्वरूप है, जो हमारा मुख्य स्वरूप है वो आनंदमय स्वरूप है। इसीलिए हम जीवन में जो कुछ भी काम करते हैं वो सिर्फ इसीलिए करते हैं ताकि हम कुछ वो काम करके हमें सुख प्राप्त हो सके, हमें आनंद प्राप्त हो सके। चाहे वो ज़्यादा पैसा कमाना हो, उससे भी हमें सुख की प्राप्ति होती है। अच्छी गाड़ियाँ लेनी हो, उससे भी हमें सुख की प्राप्ति होती है। अच्छा घर लेना हो, उससे भी हमें सुख की प्राप्ति होती है। जीवन में विवाह करना हो, बच्चे करने हो, उससे भी हमें सुख की प्राप्ति होती है। आपको ज्ञान अर्जित करना हो, उससे भी आपको एक परम शांति की अनुभव होता है। इसलिए दोस्तों, जीवन में व्यक्ति जो कुछ भी करता है वो अपने मूल स्वरूप, अपने फंडामेंटल रूप के कारण करता है। उसका फंडामेंटल स्वरूप जो है वो आनंदमय है। वो सिर्फ खुशियों, खुशी को ही ढूंढता है, वो चारों तरफ सिर्फ खुशियों को ही ढूंढता है। इसलिए दोस्तों, ये आनंदमय कोश जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और इस आनंदमय कोश में ही हमारी आत्मा का वास होता है। जब भी आप कहते हैं अरे आज तो मैं आत, बहुत, मेरी आत्मा आज बहुत ज़्यादा खुश है, इसका मतलब आप जब ये बात बोलते हैं कि आज मेरी आत्मा बहुत ज़्यादा खुश है, इसका मतलब आप पूरा तरीके से आप उस खुशी के जो इमोशंस हैं उसमें चारों तरफ आप भर चुके हैं। इसलिए दोस्तों, आज जो हमने ये डिस्कशन करी है, अपने पांच शरीर के बारे में डिस्कशन करी, सबसे जो ग्रॉस लेवल पे है वो फिजिकल बॉडी है, जिसको हम देख पाते हैं, जिसको हम फील कर पाते हैं। उसके ऊपर प्राणमय कोश है। ये प्राणमय कोश इस स्थूल शरीर, इस फिजिकल बॉडी से बहुत ज़्यादा शक्तिशाली होता है और इस प्राणमय कोश से भी ज़्यादा शक्तिशाली जो है वो मनोमय कोश होता है, जो हमारी माइंड पावर है। और इस माइंड पावर से ज़्यादा शक्तिशाली हमारा विज्ञानमय कोश होता है और सबसे ज़्यादा पावरफुल जो है वो हमारा आनंदमय कोश होता है। और आनंदमय कोश के बाद आत्मा का वास होता है, जो आनंदमय ही स्वरूप है। इसलिए दोस्तों, आप अपने इन पांचों शरीरों का ध्यान रखिए। हम लोग अपनी फिजिकल बॉडी का तो ध्यान रखते हैं, लेकिन अपनी प्राण ऊर्जा का भी ध्यान रखिए। आपकी प्राण ऊर्जा जितनी ज़्यादा होगी आप उतना ही एक्टिव होंगे। आप अपने मन का भी ध्यान रखिए, आप अपने कॉन्शियस माइंड का ध्यान रखिए, वो तो हम रखते ही हैं, लेकिन उससे ज़्यादा हमें अपने सबकॉन्शियस माइंड का ध्यान रखना है। और हमारा चैनल इस सबकॉन्शियस माइंड के ही ऊपर आधारित है। हम अपने सबकॉन्शियस माइंड, अपने अवचेतन मन को कैसे नियंत्रित कर रहे हैं और अपने जीवन में सफलता और सक्सेस को लाएं। और उसके बाद जो है वो नॉलेज शीथ है, जिसको हम विज्ञानमय कोश कहते हैं, और सबसे अंत में ब्लिसफुल शीथ है, जिसे हम आनंदमय कोश कहते हैं। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ये हमारे उपनिषद की जानकारी है जो बहुत ही गूढ़ है, फिलोसॉफिकल है, लेकिन हमारे लिए जानने के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम अगर जानेंगे तभी उन बॉडीज़ के ऊपर काम कर सकेंगे, और जब हम इन बॉडीज़ के ऊपर काम कर पाएंगे तभी हम अपने जीवन के अल्टीमेट गोल को पा सकते हैं। अल्टीमेट गोल है हमारा आनंदमय कोश। आनंद को प्राप्त करना ही हमारा अल्टीमेट गोल है। इसलिए दोस्तों, हमें अपने अल्टीमेट गोल खुशी को ही प्राप्त करना है। यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों, तो मैं आपसे अनुरोध करूंगा आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि ये जानकारी सारे लोगों तक पहुंचे और वो अपने इन पांचों शरीरों को साध सकें, इन पांचों शरीरों पे काम कर सकें और अपने लाइफ का अल्टीमेट गोल, जो ब्लिसफुल गोल है, ब्लिस है, उसको प्राप्त कर सकें। Thank you very much. मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि आपने समय निकाल के हमारे इस वीडियो को देखा। Thank you.